बिहार का हरिराम बाबा भैरव धाम को किसी परिचय की जरूरत नहीं है। बिहार के गोपालगंज जिले के हर नागरिक को भैरव धाम की ख्याति के बारे में बखूबी जानकारी है। भूत बाधा को दूर करने के लिए प्रसिद्ध श्री हरिराम ब्रह्मस्थान की एक खास बात यह है कि यहाँ पर भूतों को किराए पर घर दिया जाता है। प्रेत बाधा से पीड़ित व्यक्ति के परिजन भूतों के लिए बाकायदा मासिक किराया और भोजन के लिए रुपए दिए जाते हैं। सुनकर ही बेहद रोचक लग रहा है ना? चलिए पोस्ट के जरिए जानें बिहार का हरिराम बाबा भैरव धाम, जहां हर भूतों को मिलते हैं किराए के घर का पूजन समारा। जनश्रुतियों के अनुसार मंदिर भूत बाधा से परेशान व्यक्ति को भैरव धाम ले जाया जाता है। मंदिर के परिसर में प्रवेश करते ही पीड़ित व्यक्ति के शरीर पर मौजूद प्रेत स्वतः ही उपटने वास्तविक रूप लगती है। इसके बाद मंदिर में मौजूद पंडा पुजारी या संबंधित व्यक्ति के साथ गए ओझा गुनी तांत्रिक द्वारा पीड़ित से सवाल जवाब किया जाता है। इस दौरान प्रेत से यह भी पूछा जाता है कि वह कौन है और संबंधित व्यक्ति को क्यों परेशान कर रहा है। प्रेत से भैरव धाम में किराए से भूमि लेकर रहने की बात कही जाती है। यदि प्रेत ओझा गुनी की बात को स्वीकार लेता है तो ठीक, नहीं तो ओझा द्वारा प्रेत पीड़ित व्यक्ति को हरिराम बाबा भैरव के सक्षम ले जाया जाता है। बाबा के गर्भगृह में प्रवेश करते ही प्रेत परेशान हो जाता है और बाबा के साथ रहने की विनती करने लगता है। इसके बाद प्रेत द्वारा मांगी गई वस्तु और जीवन भर भैरव धाम में रहने की बात को स्वीकार करता है। इस दौरान पीड़ित परिवार के सदस्यों द्वारा प्रेत के रहने का खर्चा किराया की राशि मंदिर के ब्राह्मणों को दी जाती है। प्रेतों को दिया जाता है मिठाई का लालच। प्रेत बाधा को दूर करने के लिए पीड़ित व्यक्ति पर उपट हुए प्रेत को ओझा गुनी द्वारा मिठाई का लालच दिया जाता है। तांत्रिकों द्वारा प्रेत से कहा जाता है कि यदि तुम पीड़ित के शरीर को छोड़कर हरिराम बाबा भैरव की शरण में आ जाओ तो तुम्हें रोज मिठाई, खीर, पूड़ी खाने को मिलेंगी। तुम्हें रोज बाबा के साथ घूमने का मौका मिलेगा। तुम्हें प्रेतगढ़ से जल्द ही मुक्ति मिल जाएगी। यदि कोई प्रेत पीड़ित के शरीर से निकल जाने का वादा कर दोबारा उसके शरीर में प्रवेश करने की कोशिश करता है और इस बात पता मंदिर के पुजारियों को पता चल जाती है तो प्रेत को सजा के रूप में शौचालय या किसी गंदे स्थान पर जगह दी जाती है।
न्यूज़गम इन का उद्देश्य तत्कालीन युग की युवा पीढ़ी को देहात परिवेश की रोचक कहानियाँ और किस्सों को इन तक स्पष्ट भाषा में पहुँचना है। कारण है कि रोजगार के लिए बिहार और उत्तर प्रदेश के लाखों युवक शहरों में जाकर बस गए हैं, लेकिन गांव के मिट्टी की खुशबू उसके जहन में आज भी है। उसके बच्चे अब शहरों की चकाचौंध के में डूब चुके हैं। यदि हम देहात के पुराने किस्सों को भूल जाएंगे तो पूर्वांचल की माटी के साथ देशद्रोह होगा। हमारा उद्देश्य किसी धर्म, भाषा, जाति या व्यक्ति विशेष की भावनाओं को आहत करना नहीं। यदि आपको गांव या कस्बे में भी कोई देवी स्थान, किंवदंती या किस्से प्रसिद्ध हैं।